Welcome guys F two P sixteen Abhishek channel में एक बार फिर सब, आप सभी का स्वागत है जोरदार वीडियो के साथ, क्योंकि आज हम लोग चलने वाले हैं और कलेक्ट करने वाले हैं guild fest का रिवॉर्ड। और ये मेरा गिल्ट नया था, जैसे मैं आप लोगों को पहले एक बार दिखा देता हूँ। ये आईजी का गिल्ट है, ठीक है, इंडियन ग्रेट इंडियन ग्लोरी का गिल्ट है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा गिल्ट है और यहाँ पे आज हम कलेक्ट करेंगे रिवॉर्ड। और देखो भाई, इस गिल्ड का सबसे एक अच्छी बात मैं बताऊँ, यहाँ पे तुम्हें ज्वाइनिंग के लिए guild fest में ये पॉइंट मांगते हैं 2000 प्लस, ठीक है, 2000 प्लस चाहिए मिनिमम, ठीक है। यदि नहीं बना पा रहे हो तो तुम्हें अपने रीज़न देने पड़ेंगे प्लस स्क्रीनशॉट, ठीक है। तो चलो यार पहले फटाफट हम कलेक्ट करते हैं अपने guild fest की तरफ। ऊपर का पहले चैट हटा देते हैं क्योंकि सबको पढ़ना ज़रूरी नहीं है। हाँ, पहले ओपन करने से पहले हम आपको दिखा देते हैं कि हमारी गिल्ड रैंकिंग क्या है। तो चलो यार चेक कर लेते हैं। ओ भाई साहब, थर्ड रैंकिंग काफ़ी अच्छी पॉइंट बनाया है। और देखो यार, ये मेरा सेकंड guild fest है, मतलब कि 2000 प्लस में अब तक का मैंने पहली बार 2000 प्लस बनाया है, मतलब कि सेकंड या थर्ड टाइम बनाया है। क्योंकि यार देखो, किसी भी F2P प्लेयर के लिए 2000 प्लस या उन्नीस, उन्नीस सौ प्लस या 1800 प्लस बनाना ईजिली होता नहीं है, पर आप बना सकते हो, ऐसा नहीं है कि नहीं बना सकते हो, आप बना सकते हो, पर यार डिपेंड करता है कि आप कितना टाइम देते हो। यार इतना प्लस पॉइंट बनाने के लिए आपको काफ़ी अच्छे टास्क की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो ये हमेशा आप नहीं कर सकते, आप कितने दिन तक बैठ के गेम खेलने वाले हो, तो ये डिपेंड करता है कि आप कितने चर्सी हुई हो, ठीक है। तो ये सब हटाते बाद देखो थर्ड रैंक आई है, 2 लाख पॉइंट आए। यदि तुम लोग ने मेरी पहली वीडियो नहीं देखी है जिसमें मैं रशियन गिल्ड में था, वो भी एक पचहत्तर बिलियन वाला माइट था उसका, बिलियन पचहत्तर बिलियन गिल्ड रैंकिंग थी, और उस टाइम पे भी मास्टर गनलेट थे वो लोग, तो उन लोगों ने भी एक लाख सत्तानवे हज़ार समथिंग कुछ पॉइंट बनाए थे। पर यहाँ पे Indian guild ने 2 लाख पॉइंट बनाया, काफ़ी अच्छा गिल्ड बनाया, उनसे ज़्यादा बनाया। पर उस टाइम पे उनकी जो रैंकिंग आई थी गिल्ड रैंकिंग में, वो उन लोग की फिफ्थ सिक्स सिक्स से लेके टेंथ के बीच में थी। तो इस बार इनकी तो गिल्ड रैंकिंग काफ़ी अच्छी है क्योंकि ये Indian guild है और काफ़ी अच्छा स्कोर करते हैं, क्योंकि Indian guild में अब रूल रेगुलेशन बहुत ही ज़्यादा सख्त हो गए हैं, क्योंकि हर कोई ग्रो करना चाहता है, तो जाहिर सी बात है कि भाई होगा, ठीक है। हम चेक कर लेते हैं कि मेरे प्लस पॉइंट कितने। देखो भाई, हम आपको अपने पॉइंट तो दिखा दे रहे कितने बनाए। देखो 2042 बनाने के लिए मुझे भी काफ़ी मेहनत करनी पड़ी, क्योंकि मैंने भी रगड़ा भाई एक सौ अठहत्तर, एक सौ अठहत्तर करके गैदरिंग के मैंने कई सारे टास्क किए, मतलब कि काफ़ी टाइम लगता है, ऐसा नहीं होता। बाकी अलग भी टास्क किए, एक हेल का भी करना पड़ा मुझे, स्पीड अप इस्तेमाल करना पड़ा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं जो ध्यान में रख के आपको करना पड़ता है यदि आप 2000 के ऊपर जाना चाहते हो। किसी भी अच्छे गिल्ड में जाओगे तो यार अच्छा स्कोर करना पड़ेगा, अदरवाइज आपको लात मार के भगा दिया जाएगा, उसके बाद आपको देखा नहीं जाएगा आप कितने बड़े इज्जतबाज हो, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे हमारे पास 100 प्लेयर थे, तो काफ़ी लोगों ने स्कोर नहीं किया तो उनको हटा दिया गया, गिल्ड से पहले भी बता दिया गया था। और काफ़ी लोगों ने अच्छा स्कोर किया है, 11 में 11 कंपलसरी था अटाइम करना, तो कंपलसरी इन लोग कुछ लोगों ने नहीं अटाइम किया है। अब इन लोग के खिलाफ तो होगा कार, कानूनी कार्रवाई तो होगी, जाहिर सी बात है, ठीक है। अब हम चेक कर लेते हैं अपनी वर्ल्ड रैंकिंग guild fest में।
तो वर्ल्ड रैंकिंग में चेक करें तो यार काफ़ी अच्छी रैंकिंग है, एक सौ सत्तानवे, पिछले बार तीन सौ सत्तावन थी रशियन लोगों की। Indian guild की काफ़ी अच्छी रैंकिंग हो गई है इस टाइम पे, और मतलब कि पहले के मुकाबले में मुझे लगता है पिछले बार ये लोग काफ़ी अच्छा स्कोर किए थे, इस बार इतना नहीं कर पाए हैं, फिर भी काफ़ी ठीक है मेरे हिसाब से तो ठीक है यार, काफ़ी अच्छा बना है, काफ़ी वेल है। और देखो एल ए एफ टॉप गिल्ड है हमारा, फिर भी प्रीवियस टाइम में भी हमारा एल ए एफ बहुत ही अच्छा स्कोर किया था, तो इस टाइम पे भी ये बहुत ही अच्छा स्कोर करके अभी पोजीशन होल्ड कर रखे हैं। पिछली बार जो सेकेंड पोजीशन पे आए थे वो हमारा ओ ए जी ओझा कुछ करके थे हमारे, तो इस बार ये थर्ड आए, और थर्ड जो रैंकिंग पे आए थे प्रीवियस टाइम पे गिल्ड रैंकिंग में तो वो क्यू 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 था, ठीक है। तो इस बार ये क्यू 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 हमारे लगता है पोजीशन पे आ गए हैं, क्योंकि कोई बात नहीं, गुड है, ये तो अप डाउन होता रहता है, हम लोग कभी यहाँ तक पहुँचेंगे नहीं तो इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे, अपनी बेइज्जती नहीं कराएंगे। अब guild fest, हाँ भाई रिवॉर्ड कलेक्ट करने का टाइम आ गया फाइनली। सो चलो यार रिवॉर्ड कलेक्ट किया जाए, काफ़ी अच्छा लगता है यार। सबसे guild fest के सबसे एक अच्छी बात जानते हो क्या, मेहनत ना करो और guild fest के सारे रिवॉर्ड कलेक्ट करने को मिल जाए तो और क्या चाहिए, ठीक है। तो देखो यार काफ़ी कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे, आज मुझे अटैक अटैक भी जस्ट मिलेगा रैली ट्रैप अकाउंट बनाने के लिए, ठीक है, और चेस्ट भी है। तो चलो यार देखते हैं कि करके सबसे पहले लेंगे क्या। हाँ देखो तीस दिन का ट्रेनिंग का मिल रहा है, तो पहले हम चेक कर लेते हैं कि ट्रेनिंग तीस मिनट का हमें कितना जेम्स लगता है तीस मिनट लेने के लिए। स्पीडअप में चेक करें तो तीस मिनट का पंद्रह का दे रहा है, सत्रह रुपये का, और एक सौ तीस का दे रहा है, ठीक है। ये हो गया एक सौ तीस रुपये का और सत्रह रुपये का, तो सत्रह रुपये का तीन सौ रुपये तीन का दे रहा है, तीन के हिसाब से देखें चौदह से इक्कीस, ठीक है यार दो सौ चालीस रुपये में हमको दस तो मिल जाएगा, तब भी यार ठीक है, यही ले लेते हैं, स्पीडअप ले लेते हैं क्योंकि मुझे भी ट्रूप्स ट्रेन करने हैं, यही ले लेते हैं। दूसरा चेक करते हैं यार, और जेड वॉर्म का है, तो जेड वॉर्म को केवल पाँच चेस्ट मिल रहे हैं यार, बहुत ज़्यादा है नहीं, पॉसिबिलिटी कुछ भी हो सकती है भाई। जेड वॉर्म का मुझे गियर उतना इंपॉर्टेंट है नहीं मिक्स सेट के लिए, पर हाँ मिक्स सेट है मेरे पास, इसका सेट है पर उसके लिए चाहिए, पर उतना ज़रूरी नहीं है, तो हम जेम्स ले लेते हैं क्योंकि हो सकता है काफ़ी जो भी हो, देखते हैं बाद में, बाद में बात करेंगे, ठीक है। और मर्जिंग का ले लें, research स्टील का मर्जिंग का ले लेते हैं, काम वाम हो जाएगा यदि कभी, जैसे कि एक्स्ट्रा वगांजा वगांजा में आता है यदि क्वेस्ट कंप्लीट करने के लिए हेल का, तो वहाँ पे ये इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं यार यहाँ पे, यहाँ थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर दिया यार। आर्टिफैक्ट मैं कॉइन कलेक्ट कर रहा हूँ, मेरे पास इस टाइम पे लगभग दस हज़ार आर्टिफैक्ट कॉइन होने वाले हैं। मैं बहुत टाइम से ओपन नहीं किया हूँ, लगभग हफ्ते भर के ऊपर हो गया है। काफ़ी ये मुश्किल डिसीजन है मेरे लिए। चौथा क्या लें, ट्रूप्स ट्रेनिंग, इसको ले लेंगे तो 120% वाले बूस्ट में आएगा तो हमको थोड़ा प्रॉफिट मिल जाएगा, यही लेते हैं। आर्टिफैक्ट कॉइन लेने का कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि वैसे भी कुछ उखाड़ पाएंगे नहीं आर्टिफैक्ट हॉल में हम जाके, बहुत ज़्यादा भी यदि हमारे पास हो भी जाए तब भी, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत से प्लेयर बने हुए। और भाई साहब क्लेवरी अटैक तो लेंगे, हाँ भाई यहाँ तो कोई रिस्क नहीं ले सकते, यहाँ मॉन्स्टर हंटिंग गियर से कोई कोई सौदा नहीं, मॉन्स्टर हंटिंग गियर लेना ही है भाई, कंपलसरी है। यहाँ टेरर, ठीक है, देखते हैं टेरर कितना इंपॉर्टेंट है, इसका गियर सेट देख लेते हैं, इसके कौन कौन से सेट बनते हैं टेरर के। सॉरी इसको कहाँ ओपन हो रहा लड़के, Terror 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 terror. So कहाँ गया हमारा टेरर, कहाँ गया? ये रहा। अच्छा ठीक है, मेरे पास सेट तो है, इसका सेकंड वाला सेट है और थर्ड वाला भी सेट है, फर्स्ट वाला शायद नहीं है, पर ये मिक्स सेट में मैंने इसको नहीं चूज़ किया है तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं। देखे ज़रा उसके साथ क्या क्या दे रहा है। अरे भाई साहब फायरिंग हो रही, आवाज़ आई। ठीक है, तेरह सेट दे रहा है तो स्पीड अप ले लेते हैं। यदि स्पीड अप रहेगा, ट्रूप्स ज़्यादा रहेंगे तो अच्छी बात है, तो सेट लेना चाहिए, पर मैं स्पीड अप ले रहा हूँ। ठीक है, तुम लोग कुछ भी कहो। तीन आवर्स के देख ले तो तीन आवर्स के छः स्पीड अप दे रहे हैं ट्रेनिंग के, और जेम्स बारह सौ दे रहे हैं, तो हम ट्रेनिंग वाला चूज़ करेंगे। और दसवें में क्या चूज़ किया जाए, मर्जिंग या ये नहीं, नॉर्मल नहीं, इसी को लेते हैं। स्पीड अप कौन सा चूज़ किया जाएगा इस बताइए इसका, आठ का चार या तीन का सात या मर्जिंग का? वैसे ट्रेनिंग का ही लेते हैं। research के ऑलरेडी मेरे पास बहुत रखे हैं, बहुत रखे हैं, सारे वेस्ट हैं एक टाइम पे, आने वाले टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाएंगे मेरे लिए, क्योंकि इतना सारा कंप्लीट हो चुका है, ऑलमोस्ट मेरा सारा research कंप्लीट हो चुका है। तो आर्चिक टोम वाले सारे research बचे, तो यार उसे कंप्लीट करना हम कैसे करेंगे। यहाँ पे हम ले सकते थे research पर, चलो इसका ले ले क्या, हम्म, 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 कुछ समझ नहीं आ रहा इसका, ये ले लेते हैं। ठीक है, ये ले लेते हैं। हाँ, यहाँ स्नो क्वीन का उतना कोई ज़रूरी नहीं है। फॉरेस्टिंग चेस्ट ये हमारे लिए ज़रूरी, क्योंकि इसका मिक्स सेट है एक मेरे पास रखा है, मैं बनाना चाहता हूँ, पर जिसका जो सबसे पहले बनेगा मेरा मेन हैंड में, मैं उसको लगाऊंगा। ये क्या हमारा ग्रिम रीपर, ग्रिम रीपर का तो देखा जाए, एक सेकेंड, ग्रिम रीपर का हम लोग पहले देख लेते हैं हमारे पास सेट कौन सा है इसका, ग्रिम रीपर के कौन से गियर हैं, सॉरी ग्रिम रीपर, ओ भाई साहब इसको छोड़ेंगे थोड़ी, ग्रिम रीपर का ये वाला हमको चाहिए, ये लेंगे। यहाँ पे क्या ले, एनर्जी ले दस तो सात तो नहीं यार, एक ही बार फिल हो गई, इससे अच्छा तो यही ले लेते हैं। यदि हमारे साथ वन ट्वेंटी बूस्ट पे भी आ जाता तो हमको काफ़ी मदद हो जाएगी। आर्मी साइज बूस्ट गुड है। अच्छा ये जेम्स में भी आता है यार, रुक जाओ एक सेकंड जरा, जेम्स में इसकी प्राइस क्या मिलती है जरा चेक कर लेते हैं। देखो यार कभी भी कुछ भी खरीदना हो ना, पहले एक बार चेक कर लिया करो कभी भी, ये मेरे लिए नहीं, ये सारे प्लेयर के लिए अच्छी बात है। अब आर्मी साइज बूस्ट देख लेते हैं, बीस परसेंट का मिलता है हमको दो हज़ार चार सौ का, और जेम्स कितना दे रहे हैं उसके साथ, दो हज़ार चार सौ का दे रहे हैं, ये तीन हज़ार हमको जेम्स दे रहे हैं। तो लेना है कि प्रॉफिट रहेगा, पर आरटी पर मेरे पास ये ऑलरेडी बहुत सारे हैं, सात तो रखे हैं, ज़रूरत उतनी अभी है नहीं, क्योंकि रैली ट्रैप अकाउंट बनाने के बाद ही ज़रूरत पड़ेगी, तो उससे पहले वेस्ट है, तो जितना हो सके मेरे पास जेम्स रहे वो अच्छा है, तो जेम्स मैं ले लेता हूँ। यहाँ पे भी जेम्स चूज़ कर, अरे भाई साहब ये क्या मिल गया, गदर चीज़, माइग्रेशन स्कॉल ले ले, क्या ले ले कि जेम्स ले, वह यार गेम खेलते हैं, क्या फ़ायदा मेरे पास माइग्रेशन स्कॉल हो गया। अच्छा ऐसा चीज़ होना चाहिए था यार गिल्ड कॉइन में कि जो चीज़ तुम्हारे पास एक्स्ट्रा होना उसे कन्वर्ट कर लो कॉइन में, गिल्ड कॉइन में, और फिर उसके बाद इस्तेमाल कर लो गिल्ड कॉइन को। यार ये चीज़ एक्स्ट्रा होनी चाहिए थी lords mobile के साइड से। हम इसे नहीं लेंगे, जेम्स ले लेते हैं, इन फ्यूचर काम पड़ सकता है। तीन हज़ार तीन हज़ार छः सौ के मुकाबले एक गिल्ड कॉइन काफ़ी अच्छा सौदा है गुरु, सही बताए तो एक अच्छा सौदा है, ले लेते हैं, यही ले लेते हैं, इन फ्यूचर के लिए ले लेते हैं, अभी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ गारगुटन का बात करें तो यार यहाँ पे मेरे पास ऑलरेडी इसके चौवालीस सेट है मेरे पास, इसके काफ़ी अच्छे, तो यही लेंगे। और यहाँ पे भाई हम किसी से सौदा नहीं करेंगे, यदि यहाँ पे जेम्स भी तुम दे दो तो हम जेवल चेस्ट लेंगे, रेंज का मुझे चाहिए वो भी। हाँ यार इसका तो मेरे पास काफ़ी रखा है पैक्ट, पर नहीं ये नहीं चाहिए हमको, ट्रेनिंग वाला ले लेंगे। अब देखते हैं भाई, अब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो गया है, बीस के छः लिए जाएँ या चौबीस के तीन लिए जाएँ, ये बताओ तुम, इन दोनों में से कौन लिए जाएँ? दोनों भाई बहुत अच्छे हैं, सही बता दो। देखो तुम्हारे पास बीस के छः रहेंगे तो तुम अच्छी हंटिंग कर सकते हो, मॉन्स्टर हंटिंग, पैंथम भी आएगा तो तुम्हारे पास चांस रहेगा हॉली स्टार, दो बार फुल अटैक मार सकते हो, इतना पावर है इसमें, ठीक है। और चौबीस का है तीन मिल रहा है तुम्हें, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा यदि हम पैंथम के हिसाब से यदि हमें हॉली स्टार मिल जाता है तो ठीक है, यदि हम हॉली स्टार का इस्तेमाल कर लेते हैं लैब में तो लैब से हमको क्या मिल सकता है, आइटम मिल सकते हैं रेयर वाले, और चांस है कि कहीं ना कहीं हमको कुछ अच्छा चीज़ मिल सकता है, तो हॉली स्टार लेते हैं। और चौथा देखो यार, चौथा मेरे पास एम्बर चेस्ट है, तो एम्बर चेस्ट मैंने ऑलरेडी खरीद के बहुत रखा था, तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। हाँ ये ले सकते हैं टाइकोन का, क्योंकि इसका कभी-कभी अच्छा चीज़ आ जाता है तो वहाँ पे हम टाइकोन में इस्तेमाल कर सकते हैं, अपना लक इस्तेमाल कर। आ भाई साहब रिलोकेटर उतना नहीं चाहिए यार, रिलोकेटर ऑलरेडी एक सौ इक्यावन रखा है, अभी इतना काम नहीं है। बॉन अपीटे ले सकते हैं, ब्रिलियंट टैलेंट और भी, भी ले सकते हैं, ठीक है, तो यही ले लेते हैं। और हाँ अब भाई देखने की बात है, क्वीन बीन लिया जाए या बॉन अपीटे लिया जाए, ये देखने की बात है। और नीचे देख लेते हैं एक टिडल का, भाई साहब बहुत गदर चीज़ ये सब मचाए हैं। क्वीन बीन सारे चेस्ट भी हम लोग ओपन करेंगे भी। क्वीन बीन का यार देखा जाए तो मेरे पास इसका ऑलरेडी चेस्ट सेट है, दिखा देता हूँ मैं तुम लोग को। एक सेट है ये रहा मेरा, देखो मिथिक पे आने के लिए मेरे को अभी छः मिल गए हैं, चार और चाहिए, तो क्यों ना हम लोग इसी में अपनाएं अपना लक। और बॉन अपीटे की रही बात, तो बॉन अपीटे का मेरे पास एक सेट बन चुका है, एपिक तक का, लेजेंडरी तक का नहीं बना है, तो हम इसको ये चूज़ करेंगे और इसमें से ये चूज़ करेंगे। टीडल का मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि उसका मेरे पास एक सेट है मिक्स में, तो मैं उसको बनवा रहा हूँ। और बॉन अपीटे चूज़ करना चाहिए था मेरे पे, पर नहीं, ठीक है, तो मैंने अपने चूज़ कर लिए हैं जो जो मुझे चाहिए। सो चलो यार कलेक्ट करते हैं, देखते हैं क्या हो क्या मिल जाता है। कितना जेम्स पहुँच गया, तीन सौ तैंतीस, गुड। तुम क्या दे रहे हो बाबू? अच्छा ठीक है। और क्या मिल रहा है? रिश्वत, चलो ओके, चलो तुम्हें मैं पहले आर्टिफैक्ट कॉइन दिखा देता हूँ अपने गिल्ड का, अपने आर्टिफैक्ट हॉल का। तो तुम जैसा देख सकते हो कितना दिख रहा है, दस हज़ार दिख रहा ना, मज़ा आया। तो देखो यार इसको भी ओपनिंग करेंगे, अभी नहीं करेंगे, बाद में करेंगे। अभी मैं कलेक्ट कर रहा हूँ यार, मज़ा आता है यार, एक एक टुकुर टुकुर करके बटोरने में मज़ा नहीं आता, ठीक है। और एक चीज़ बताऊँ, इसका सबसे मुझे बेस्ट सीन क्या लगता है, जब तुम कभी भी कोई आइटम पाओ ना तो उसके नीचे जो नाम लिख के आता है ना, भौकाल अपना यार, ऐसे लगता है कि अपना ही भाई है जो फोड़ रहा है, ठीक है। ये आइटम अलग मिल गया। तुम लोग को भी जानना हो कि इस गिल्ड में, यदि तुम लोग का मन हो इस गिल्ड में आने का, क्या रिक्वायरमेंट होती है और कैसे ये लोग ज्वाइनिंग करवाते हैं। और भाई पहले बता देता हूँ एक बात, यदि आप इस गिल्ड में आना भी चाहोगे ना दिल से, तो यहाँ पे बहुत तगड़ी तरह से इंटरव्यू लेते हैं, ठीक है। तुम्हें पर्सनली कॉल पे लेके करते हैं। हम आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे कि यदि आपको इस पे इस गिल्ड में ज्वाइन करना हो, आईजी का रिक्रूटमेंट किस तरह से होता है और वो क्या रिक्रूटमेंट मांगते हैं, वॉर चाहिए कि नहीं चाहिए, एक फार्मर प्लेयर चाहिए कि नहीं चाहिए, उन्हें किस तरह का प्लेयर एक चाहिए, वो भी मैं आपको बताऊँगा, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में। यदि तुम्हें ये इस पर एक वीडियो चाहिए इस गिल्ड के बारे में कि भाई आईजी का गिल्ड का क्या रिक्रूटमेंट है, तो मैं इस पर एक वीडियो बना दूंगा। देखो, और अभी के लिए मैं बता देना चाहता हूँ कि ऐसा नहीं कि मैं ही ज्वाइनिंग कराता हूँ, ज्वाइनिंग हमारे यहाँ के केवल दो प्लेयर कराते हैं, एक नबी भाई कराते हैं और एक जोम्बो भाई के तरह, ठीक है, जोम्बो कराते हैं। तो यही दो लोग हैं जो तुम्हें तुम्हारी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर सकते हैं। और देखो अभी तो हमारे पास छः लोगों के लिए प्लेस खाली है, यदि तुम्हारा मन हो तो ज्वाइन कर सकते हो, अदरवाइज मन नहीं है तो कोई बात नहीं, ज्वाइन नहीं कर सकते हो। मन हो तो इसके बारे में तुम वीडियो देख सकते हो कि क्या रिक्वायरमेंट है, तो तुम वो जान लोगे तो, तो एक अच्छी रहेगा, एडवांटेज रहेगा कि इन फ्यूचर कभी आना भी चाहोगे तो तुम्हें पता रहेगा कि कैसे ये लोग क्या रिक्वायरमेंट मांगते हैं, ठीक है। सो यार वीडियो को बस यहीं एंड करते हैं। हाँ देखो, मुझसे कई लोग ये कमेंट करके पूछे थे कि भाई आप रैली पे वीडियो कब बनाओगे, कब बनाओगे, रैली करो भाई, ठीक है। तो यार देखो अभी मैं रैली अकाउंट पे वीडियो नहीं बना सकता क्योंकि मैं खुद ही नहीं ज्वाइनिंग करता हूँ यदि वॉर वॉर होता है, बेसिकली इसलिए क्योंकि मैं इस टाइम पे इस कैस्टल को रैली ट्रैप अकाउंट में बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। और यदि मैंने अपनी सीट, मेरे पास कुछ एक्स्ट्रा ट्रूप्स रहे हैं, और यदि तुम लोग ने अभी तक मेरी वीडियो नहीं देखी है कि अभी जो मैंने रिसेंट में एक वीडियो अपलोड करी राउंड टू की 716 मिलियन माइट अकाउंट ओवरव्यू की, तो वहाँ पे तुम मेरी ट्रूप्स देख सकते हो। वहाँ पे मैंने अपनी ट्रूप्स दिखाई है कि मेरे पास कितनी ट्रूप्स है, और उसके साथ साथ मैंने अपने सेट दिखाए मिक्स वाले भी और गियर्स के भी, तो तुम वो वीडियो देख सकते हो। इसके बाद तो अभी मैं देख लो इसलिए ज्वाइन कर रहा हूँ क्योंकि यदि मैं चला जाऊँगा ज्वाइनिंग करने तो मेरी सील हट जाएगी, और इस किंगडम में ऑलरेडी कई सारे बॉट हैं, ठीक है। और यदि यार मैं अपनी सील हटा लेता हूँ तो मेरे ऊपर एक खतरा रहता है कि मैं फिर से जीरो हो सकता हूँ। वैसे होऊंगा, हो तो जाऊंगा पक्का है, यदि रैली स्टार्ट हो गई तो जीरो हो जाऊंगा, क्योंकि उतनी इनफ अभी ट्रूप्स है नहीं मेरे पास। यदि मैं रेनफोर्स भी ले लेता हूँ तो कोई फ़ायदा नहीं मेरे पास रेनफोर्स लेके, तो एक ये डिसएडवांटेज रहेगा मेरे लिए, तो इसलिए मैं अभी रैली ज्वाइन नहीं कर रहा हूँ। एक बार ट्रैप अकाउंट बन जाने तो उसके बाद तो फिर तुम फिर ये नहीं बोलोगे, तुम तो फिर यही बोलोगे भाई कि आप दिन भर रैली ट्रैप की वीडियो डाल लो, और कुछ वीडियो डालो भाई, तब फिर ये कहोगे आप, ठीक है। तो अभी के लिए जो भी है कंटेंट आ रहा है वही आप देख के काम चला लो। बाकी की जो भी अदर्स वीडियोस आएंगे, जैसे कि गिल्ड वाले यदि रैली करते हैं तो वो सब यदि मैं रिकॉर्ड कर पाया तो उसको मैं अपलोड करता रहूँगा। तो बस यार वीडियो को बस यहीं एंड करते हैं। साथ ही साथ यार वीडियो अच्छी लगी हो तो यार लाइक कर देना, और जिन लोग जो लोग मेरे चैनल को पहले से सब्सक्राइब करके रखे हैं, भगवान कसम आप सभी लोगों को दिल से यार धन्यवाद। और जिन लोगों ने नहीं किया तो कोई बात नहीं यार, बहुत टाइम है, आराम से कर लीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।